Realme बिना किसी डाउट के भारत के टॉप स्मार्टफोन ब्रांड्स में से एक है। आज की तारीख में Realme के बहुत से मिड रेंज स्मार्टफोन्स मार्केट में उपलब्ध हैं और आज उस लिस्ट में एक और स्मार्टफोन जुड़ जाएगा। अभी मेरे पास है Realme 6, जो कंपनी के Realme 5 smartphone का सक्सेसर है। तो चलिए करते हैं इस स्मार्टफोन को अनबॉक्स और इस पर करीब से एक नजर मारते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये है Realme 6 का डब्बा। सबसे पहली चीज जो हम नोटिस करते हैं वो है इस डब्बे का पीला रंग, जो काफी ब्राइट है। फ्रंट पे सिर्फ ये नंबर दिया हुआ है और एक अवार्ड का भी मेंशन है जो Realme ने जीता था। इसके अलावा फोन का नाम डब्बे के दोनों साइड्स में छपा हुआ है। डब्बे को पीछे घुमाने पर फोन के कुछ मेन हाइलाइट्स मेंशन्ड हैं, जैसे कि इस फोन का फ्रंट कैमरा डिस्प्ले के अंदर पंच होल में एम्बेडेड है और इस फोन की स्क्रीन का रिफ्रेश रेट 90 हर्ट्ज है। यह फोन 30 what के फास्ट चार्जर के साथ आता है और इस फोन में 4300 mAh की बैटरी मौजूद है। इसके अलावा इस फोन में MediaTek Helio G90T processor का इस्तेमाल किया गया है और आखिर में आपको फोन के रियर में 4 कैमरास मिलते हैं, जिसमें से मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का है। जैसा कि इस टेक्स्ट में दिया हुआ है, हमारे पास इस फोन का कॉमेट ब्लू रंग आया है। तो चलिए करते हैं इस स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग। डब्बा खोलते ही सबसे पहले हमें दिखता है एक लिफाफा, जिसके अंदर आपको मिलते हैं एक सिम इजेक्ट टूल, एक स्मोकी ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन केस और कुछ ज़रूरी कागजात। और ये है Realme 6 smartphone जो प्लास्टिक में कवर्ड है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, ये है इस फोन का कॉमेट ब्लू रंग। इस फोन की खासियत है इसके रियर पैनल पे दिखने वाला ये पैटर्न। ये ऐसा लगता है कि जैसे सारी लाइंस ऊपर से आके नीचे एक पॉइंट पे मिल रही हैं और यह देखने में काफी आकर्षक लगता है। तो अभी के लिए फोन को साइड में रखते हैं और बाकी सामान पर भी नजर मार लेते हैं। यहां आपको मिलता है एक USB Type-C cable, जो कि एक अंदेशा है कि Realme अपने नंबर्ड सीरीज वाले फोन्स में USB-C पर फाइनली शिफ्ट कर चुका है। और आखिर में फोन का 30 वॉट का फास्ट चार्जर। तो ये सारी चीजें मिलती हैं आपको Realme 6 के डिब्बे में। ये है Realme 6। जब तक ये फोन बूट हो रहा है उतनी देर में इसके डिजाइन पर नजर मार लेते हैं। फोन के दाएं में एक पावर बटन स्थित है, जिसमें आपको फोन का एम्बेडेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा। रियर पर आपको 4 कैमराज मिलते हैं। प्राइमरी कैमरा है 64 मेगापिक्सल का। इसके साथ ही यहाँ पर है एक 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा, एक 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और एक 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर।
बाएं में आपको वॉल्यूम बटन्स और सिम ट्रे मिलते हैं। ट्रे को निकालने पर यह श्योर हो जाता है कि इस फोन में आपको 2 नैनो सिम स्लॉट्स और एक dedicated micro SD card slot मिलता है। फोन के निचले हिस्से में एक 3.5 mm हेडफोन जैक, एक USB Type-C port और एक स्पीकर दिए गए हैं और आखिर में फोन का ऊपरी हिस्सा खाली है। चलिए अब फोन को जल्दी से सेटअप कर लेते हैं। Realme 6 boot हो चुका है, तो पहले बात करते हैं फोन के डिस्प्ले की। इस फोन में आपको मिलता है 6.5 इंच का फुल HD+ panel जिसका रिफ्रेश रेट है 90 हर्ट्ज। कंपनी कहती है कि जबकि इस पैनल का रिफ्रेश रेट 90 हर्ट्ज है, यह फोन 120 हर्ट्ज टच सैंपलिंग को पहचान सकता है। इसका मतलब है कि यह फोन गेमर्स के लिए काफी बढ़िया रहेगा जो मार्केट में हमेशा एक रिस्पॉन्सिव फोन की तलाश में रहते हैं। फोन का फ्रंट कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 से प्रोटेक्टेड है और फोन का रियर पैनल पॉलीकार्बोनेट का बना है। हमारे यूनिट पर पहले से ही एक स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ है। इस फोन में आपको 16 मेगापिक्सल का पंच होल फ्रंट कैमरा मिलता है। सॉफ्टवेयर के विभाग में Realme 6 कंपनी के कस्टम Realme UI पर चलता है जो एंड्रॉइड 10 पर आधारित है। इस फोन में Realme ने MediaTek Helio G90T processor का इस्तेमाल किया है, जिसका मतलब है कि इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से इस फोन की परफॉर्मेंस बढ़िया होनी चाहिए। Realme 6 Bharat में 3 वेरिएंट्स में उपलब्ध होगा। बेस वेरिएंट में मिलेगा 4 GB RAM और 64 GB storage, mid variant में मिलेगा 6 GB RAM और 128 GB storage और आखिर में फोन का टॉप एंड वेरिएंट जिसमें आपको मिलेगा 8 GB RAM और 128 GB storage. आपको यह जान के खुशी होगी कि Realme ने LPDDR4X RAM और UFS 2.1 storage की चिप्स को इस फोन में इस्तेमाल किया है। इसके अलावा आपको इस फोन में एक 4300 mAh की बैटरी मिलती है जो सुनने में ज़्यादा बड़ी ना लगे, पर आपको फोन के साथ 30 वॉट का वूक फास्ट चार्जर भी मिलता है जिससे आप इस फोन को फास्ट चार्ज कर सकते हैं। और ये थी हमारी Realme 6 की अनबॉक्सिंग और फर्स्ट लुक वीडियो। आप लोगों का इस फोन के बारे में क्या सुझाव है मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में। इसके अलावा हिंदी की तमाम टेक खबरों के लिए gadgets.ndtv.com/hindi पर जाएं। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।